Good morning to all of you दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Education key86 में। रुख करते हैं स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के ऑफिशियल अपडेट की तरफ। दोस्तों, आप सभी को पता है कि बहुत दिनों से यहाँ पर SSC GD constable को लेकर इनकी नए notification को जारी करने की चर्चा हो रही है, लेकिन विलंबता के चलते, कोरोना के चलते यहाँ पे काफ़ी विलंब हुई है, इनके notification जारी अभी तक नहीं किए गए हैं। दोस्तों, इसका जो मैं ऑफिशियल कैलेंडर अपडेट था मैं आपको दिखलाना चाहता हूँ। उस कैलेंडर के मुताबिक क्या कही गई थी, ये वो कैलेंडर है जो कि जारी किया गया था आपके लिए। जी हाँ, ये जितने भी एग्जाम से एसएससी के थ्रू होने वाले, जो कि 31 मई तक संभवतः ख़त्म कर देने थे। जी हाँ, 2021 तक इसके notification निकाल के इसके एग्जामिनेशन को लेकर। अब इस साल का नया notification कैलेंडर भी जारी किया जाएगा अगस्त महीने में। तो उससे पहले क्या यहाँ पर SSC GD का एग्ज़ाम होना संभव है, जो कि यहाँ पे पचास हज़ार से भी ज़्यादा पदों की भर्ती बताई गई थी। दोस्तों, आप सभी को इसके बारे में बता दें कि इसका डेट ऑफ एडवर्टाइजमेंट आना था मार्च में, लेकिन नहीं आया, कुछ कारणों से इसको नहीं भेजा गया। फिर उसके बाद इसका जो एग्जामिनेशन डेट मेंशन किया गया था दोस्तों, उसके बारे में भी आपको दिखला देना चाहता हूँ यहाँ पे। जी हाँ, यहाँ पे अगर आप देख पा रहे हैं इस वीडियो को, तो यहाँ से एक चीज़ क्लियर हो जाएगा आपको कि इसका जो एग्ज़ाम था ये दो अगस्त से लेकर पच्चीस अगस्त के बीच में संभवतः कंप्लीट कर देना था। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पे दोस्तों, ध्यान से देख लीजिएगा, SSC GD, CAPF, NIA, SSF और Rifleman की इस notification को लेकर। जी हाँ दोस्तों, ध्यान से देख लीजिएगा इसको। यहाँ पे डेट मेंशन किया गया था इसके एडवर्टाइजमेंट का, लेकिन एडवर्टाइजमेंट निकाला नहीं गया यहाँ से। ये डेट एक और मेंशन किया गया था दोस्तों यहाँ पे दस मई का, जो कि इसके लास्ट डेट फॉर्म फी भरने का वगैरह का है। अब दस मई भी यहाँ पे निकल चुका है। अब यहाँ पे एक नया डेट जो मेंशन किया गया था दोस्तों कि जो दो अगस्त से लेकर पच्चीस अगस्त तक इसके एग्जाम होने हैं। तो अभी तक तो भाई notification आया नहीं है फॉर्म भरने का, तो कब आएगा notification उसके बारे में आज एक न्यूज़ अपडेट दिया गया है। आज की खबर हिंदुस्तान में भी देखने को मिलेगा और एक न्यूज़पेपर के माध्यम से भी मैं जो कि आपको दिखलाने जा रहा हूँ, इसको देख लीजिएगा। तो उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो पल पल की अपडेट पाने के लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन दबा के, ताकि हर वीडियो का notification आप तक सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से जा सके। बेल आइकन ज़रूर दबा लीजिएगा, अन्यथा कोई भी notification आप तक नहीं पहुंच पाएगा। दोस्तों दोस्तों अभी थोड़ी देर पहले एक और अपडेट दिया था मैंने, जो कि इकतीस मई का ही अपडेट है, ये भी आरआरबी एनटीपीसी एग्जाम को लेकर। तो इस वीडियो को भी खासकर आप ज़रूर देख लीजिएगा अगर आप इसके लिए फॉर्म भरे हैं तो। जैसा कि हम आपको बता रहे हैं यहाँ पे कि दोस्तों ये नया notification है, आज इकतीस मई के डेट में इसको अपडेट किया गया है। जी हाँ, यहाँ बात हो रही है दोस्तों SSC GD exam को लेकर, जो कि दो हज़ार इक्कीस में होना है, और इसकी बम्पर भर्ती जो कि लगभग पचास हज़ार की बम्पर भर्ती है ये, इसका notification जल्द ही जारी करने की फैसला किया जा रहा है। दोस्तों यहाँ पे आपको बता दें कि जो कैलेंडर आपको जारी किया गया था, जिस जो कि मैंने अभी आपको दिखलाया है, उसमें आपको 25 अगस्त तक इसका एग्जाम लेकर ख़त्म कर देना था इसको, लेकिन हुई विलंबता के चलते यहाँ पे काफ़ी देर हो चुकी है। इसके बारे में कहना है इस न्यूज़ के माध्यम से भी सेम चीज़ जो कि मैंने आपको यहाँ पे बताया है। देखिए, जीडी कांस्टेबल भर्ती को लेकर notification दोस्तों प्रस्तावित किया गया था कि आपका जो notification है वो 2021 में जारी करके इसके एग्जाम वगैरह ले लिए जाएं और जो भर्तियां हैं खाली पदों की उसको जल्द से जल्द भरा जाए। एसएससी ने अभी तक इनके संबंध में नई सूचना जारी की है देश भर के विभिन्न राज्यों में, जबकि 1 जून से अनलॉक की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। जैसा कि आप सभी को पता है, बिहार में भी लॉकडाउन बढ़ाया गया है, लेकिन कुछ कुछ राज्यों में अनलॉक की प्रोसेस शुरू कर दी गई है। कुछ छूटें देकर यहाँ पे चीज़ें चालू करने का प्रोसेस किया जा रहा है, लेकिन बिहार, महाराष्ट्र और साथ ही में जी हाँ दिल्ली जैसे क्षेत्र जितने भी राज्य हैं जहाँ पे इसकी लॉकडाउन की प्रोसेस को बढ़ा दिया गया है, लेकिन वहीं कई राज्यों में 1 जून से अनलॉक करने की प्रक्रिया शुरू की गई है और जल्द ही आपको बता दें कि इनकी भर्तियों को लेकर notification भी जारी किया जाएगा। उम्मीदवारों को सलाह दिया जाता है लगातार एसएससी के official website पर विजिट करते रहेंगे ताकि यहाँ से न्यूज़ अपडेट जो भी होगा हम आप तक पहुँचाएंगे वैसे तो, लेकिन आप विजिट जरूर करते रहिएगा यहाँ पे। दोस्तों, ये जो एग्ज़ाम है आपको 25 मार्च को notification इसका जारी होना था, जो कि नहीं किया गया कुछ कारणों से, और उसके बाद फिर कोरोना के कारण से तो और भी यहाँ पे कार्यालय बंद रहे, जिसके चलते कि यहाँ पे आपकी notification नहीं जारी किए गए। और बाद में सभी राज्यों में लॉकडाउन होने के चलते परीक्षा लेना संभव नहीं था, जिसके चलते कि सरकार को एक और यहाँ पे बहाना तो मिल ही गया है। ठीक है, एग्जाम शेड्यूल को लेकर डिटेल notification अभी जारी होना है, तो जारी होने के बाद सारी स्थिति साफ हो जाएगी कि इस एग्जाम को लिया जाएगा कि नहीं लिया जाएगा। जब तक कोई notification नहीं आता है तो समझिएगा कि एग्जाम पोस्टपोन्ड या कैंसिल भी हो सकता है। सिलेक्शन प्रोसीजर आपको इसका पता है दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको पहले भी बता रखा है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। इसमें आपका लिखित परीक्षा होगा जो कि सीबीटी होगा, यानी कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट भी होगा, ये ध्यान रखेंगे। इस लिखित परीक्षा में जनरल इंटेलिजेंस और रीजनिंग और जनरल नॉलेज और जनरल अवेयरनेस, एलिमेंट्री मैथ्स और इंग्लिश के भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे जो कि आपकी परीक्षाओं से संबंधित होंगे। लिखित परीक्षा पास होने वाले अभ्यर्थियों को शारीरिक दक्षता यानी कि पीटी में बुलाया जाएगा। इसमें सफल अभ्यर्थियों को मेडिकल टेस्ट पिछली बार SSC GD constable भर्ती के तहत पचपन हजार रिक्तियों के बारे में ये विवरण दिया गया है। तो दोस्तों यहाँ पे लगभग पचास हजार से भी ज़्यादा भर्तियों के बारे में विवरण हमें मिला है, जो कि मैं आप तक इस वीडियो के माध्यम से बता रहा हूँ। और ये जो अपडेट है इसके लिए आवेदन करने के लिए जल्द ही इसका notification यहाँ पे जारी किया जाएगा। लेकिन मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर दूं कि कब तक आखिर जारी किया जाएगा, कब तक, जी हाँ, ये आखिर कब तक इनकी recruitment को लाया जाएगा। तो देखिए, अभी बहुत सारे राज्यों में लॉकडाउन है, बहुत सारे राज्यों को अनलॉक कर दिया गया है, लेकिन खासकर दिल्ली में अभी तक यहाँ पे लॉकडाउन की स्थिति बनी हुई है। तो 15 जून के बाद इसका notification जारी करने की बातें आ रही है सामने। वो इसलिए क्योंकि देखिए 15 जून से शायद हो सकता है कि दिल्ली में इसके लॉकडाउन खोले जाएं और आयोग जब ओपन होगा तो यहाँ पे notification भी जारी कर दिए जाएंगे। ये संभावित तिथि है 15 जून से लेकर, लेकिन जो इसके एग्जामिनेशंस होंगे वो 15 जुलाई के बाद या फिर अगस्त महीने में इसके एग्जामिनेशंस के डेट भी आ सकते हैं। तब तक मैं आपको यहाँ पे बता दूं कि जो एग्जामिनेशन डेट रखा गया है 2 अगस्त से लेकर 25 अगस्त के बीच में, ये डेट संभवतः यहाँ पे साफ-साफ अभी क्लियर नहीं है, क्योंकि जो नया notification आएगा उसमें डेट को एक्सटेंड किया जाएगा। जैसे कि यहाँ बताया गया है कि 2 अगस्त से लेकर 25 अगस्त तक इसका एग्जाम लेना है, तो अगर इस बीच में सब कुछ सामान्य होता है तो ये स्थिति जो है 15 जून से लेकर आपकी खोली जाएगी और इसको लागू किया जाएगा यहाँ पे आवेदन करने के लिए। और आवेदन जब हो जाएगा तो अगस्त या सितंबर ये इसके एग्जामिनेशन डेट जा सकते हैं दोस्तों। अगस्त में तो अब कैंसिल लग रहा है क्योंकि पुरानी notification में ही दिया गया है, तो अगस्त तो ना कहेंगे, लेकिन सितंबर या जी हाँ मिड ऑफ सितंबर में कह सकते हैं कि इसके एग्जामिनेशन होने की संभावना है, अगर सब कुछ सामान्य रहा तो। ये notification जल, जल्दी आना है यहाँ पे, क्योंकि बहुत सारी वैकेंसीज, बम्पर vacancy है, लगभग पचास हज़ार से भी ज़्यादा vacancy है इसमें। तो आप लोग इस अगर वीडियो को देख रहे हैं तो शेयर जरूर कर दीजिएगा अपने दोस्तों ग्रुप में। ये कल का न्यूज़ notification है, आप यहाँ से आके चेक भी जरूर कर सकते हैं दोस्तों। जी हाँ, ये कल के notification का अपडेट है जो कि एक न्यूज़पेपर के माध्यम से आया गया है और हिंदुस्तान खबर में भी इसका अपडेट है और ये T nineteen T B nineteen Hindi dot com के official website पर आप देखा जा सकता है इसके notification को। तो ये एक न्यूज़ notification था जो कि मैंने आप तक साझा किया है दोस्तों। इस वीडियो को देखने के लिए, हमारे साथ जुड़े रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा अपना और अपने परिवार का। दोस्तों अगर आप बिहार के एग्जामिनेशंस की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे चैनल वाई टी एजुकेशन पे भी जुड़ सकते हैं। बिहार दरोगा, बिहार सिपाही की तैयारी करने वाले छात्र वहाँ से आप लोग एप्लीकेशन पे जुड़ें और एप्लीकेशन पे जुड़ने के बाद वहाँ पे कुछ पेड कोर्सेज दी गई हैं जो कि आपके प्रैक्टिस सेट्स को लेकर हैं, वहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए धन्यवाद मित्रों, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखेंगे अपना और अपने परिवार का।